मेरा नाम मेरा देवी है मैं स्वास्त विभाग में बीएश डवलू के पदपर महराज गंज में कारे रत हूँ और मैं बहुत सम्मानित किसान की बेटी हूँ मेरी सुरू से इच्छा थे कि मैं स्वास्त विभाग में आऊँ मुझे स्वास्त विभाग में आने की प्रेड़ा अपने पिता जी के कारे को देख कर मिली इस समय मैं जिस एरिया में कारे करती हूँ मुझे ऐसा मासूस होता है सब मेरे अपने है उनके स्वास्त की जिम्मेदारी ही मेरा मीशन है इनके अंदर जो छमता है जो वास्तों में एक इनम बहनजी के अंदर जो होना चाहिए चाहिए बच्चों का हो चाहिए महिलाओं का हो चाहिए कि सूरियों का हो उनके अंदर कैसे आत्मी विश्वास भरे, इनके अंदर खुद भी आत्मी विश्वास है और ये दूसरों के अंदर भी आत्मी विश्वास भरने का कारे करती है उनकी सबसे बड़ी खुबी है कि वो उधारन के साथ बात करती है और एनर्जी पेदा करती है मेरे वहां अस्वंदी कायम फुआ उसमें पहुचना है और पानी बरशने लगा छाता लिए चल दिए मेरा काम तो होना है भाई एक दम से दैवी आप दा उसको तो कोई रोकी नहीं सकता लेकिन जितना चलने वाला है उसमें मैं अपने प्रयास को जारी रखती हूँ सफल बनाने में उसको और मिलता है उसका लाव मिलता है लोग मेरे पास से खूस होकर जाते हैं तो मुझे बहुत आनंद का इहशास होता है कि जच्चा बच्चा दोनों की रच्छा हो गई कि शोरियों की मिटिंग होई उनको सलाह मसारा देना, साफ सफाई सिखाना, कैसे समाज में रहना कोई बच्ची पढ़ाई छोड रही है उसको भी प्रोत्साहन देना कि भाई आज ये चीजे हैं पढ़ाई लिखाई के बल पे लड़कियां किसी लड़के से कम नहीं है ये हवसला मैं बच्चीयों को पहले देती हूँ जिस एरिया में हम काम करते हैं बहुत पिछडा एरिया है, मेरी बहुत जरूरत है वहाँ अब मेरी शारी बहनों से यही अभिलासा करती हूँ कि अपने जिम्मेदारियों को इतने अच्छे से निभाएं कि मेरा मीशन पूरा हो शके हार न मानूंगी मैं अपनी, चाहे पत्मे सूल विछाओ